आज हम लोग बात करने बाला है ओपो F11 Pro का रिव्यू के बाड़े में तो रिव्यू स्टार्ट करने से पहले हम लोग पहले जान लेते हैं इस फोन पर आपको क्या-क्या दिखनी को मिलेगा तो इस फोन में आपको देखनी को मिलेगा 6.53 इंच का LCD डिस्प्ले और इसके साथ आपको इसमें देखने को मिलता है Chipset MediaTek Helio P70 का यह आपको इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है एक OctaCore प्रोसेसर है बेसिकली और इसके सांग आपको जो GPU इसमें देखने को मिलता है वो मिलता है आपको जो की रडोसे 6.0 पर काम करते और इसमें आपको rennere camera देकने को मिल जाएगा एक 48 mega pixel का और आपको इसमें 5MP का depth sensor भी देखने को मिल जाएका इसके साथ में. मतलब आपको लेयर साइड में आपको दो कैमरा देखेने को मिलता एक 48 MP का एक 5 MP का। इसका संझ आपको एक Pop-Up जो कैमरा देखेने को मिलता है. Selfie के लिए. वह अपको देखेने को मिल जाता है. 16 MP का इसका जो battery capacity यह आपको देखने को मिलता है 4000 mAh का battery capacity है इसका इस device में और इसके साथ आपको देखने को मिल जाता है In-Display Fingerprint Radar इसका संग आपको इसमें देखने को मिलता है 20W का VOC का charger जो कि बहुत ही एक fast charger है, VOS charger इसको बोलते हैं सबसे पहले बात करते हैं इसका design and build quality का बाड़े में यह जो device एक बहुत premium look का साथ आता है और इसमें आपको देखने को मिलता है water drop noise display जो कि आपका noise तो नहीं है क्योंकि यह selfie pop-up जो camera है इसका बज़े से यह noise जासा feeling दे रहा है और इस phone का जो weight है वो आपको सिफ देखने को मिल जाता है 190 gram का अगला अला जो update है यह इसका है display का जिसमें आपको जो display देखने को मिलता है यह मिलता है आपको 6.53 inch का display इसका जो resolution है यह आपको मिलता है 1080 पिक्सल का और इसमें जो आपको PPI देखने को मिलते हैं वो मिलते हैं आपको 400 PPI अगला वालो जो है इसका यह बैटरी लाइप टेस्ट है इसमें आपको देखने को मिल जाता है 4000 mAh का बैटरी जो की 20 Watt चार्जर का संग इसकी फोन आता है आपको और यह फोन जीरो से लेकिए आपको 40% चार्ज होता है एराउंड 30 मिनिट्स में और यह डिवाइस को फूल चार्ज होने में आपको टाइम लगता है 85 मिनिट का एराउंड इस फोन में आगा 3G टॉक टाइम में अगर आप बैटरी को यूज करोगे तो आपको बैटरी जो परफॉमेंस देगा 33 मिनिट और 9 सेकेंड आप अगर वेब ब्राउजिंग करोगे तो आपको देगा यह 16 आवर 45 मिनिट और वीडियो प्लेवेक करोगे तो आपको यह बैटरी वैकप देगा 30 आवर और 49 मिनिट का अगला वाला जो है इसका OS का बाड़े में याने कि इसका उपरेटिंग सिस्टम का बाड़े में जिसमें आपको देखने को मिल जाता है Android 9.5 जो की काम करते है आपका Color OS 6 का उपर में इसमें आपको इसके साथ देखने को मिल जाता है Apple Face ID जो की काफी यूजर फ्रेंडली है इसमें आपको गेमिंग के लिए अलग से एक मोट देखने को मिल जाता है इस फोन पे और इसका जो ग्रिक बेंचमार्क स्कोर है 4.1 में मल्टी कोर में ये आपको OPPO F11 Pro में देखने को मिल जाता है 601220 का और इसका साथ सिंगल में आपको देखने को मिल जाता है 1560 का नेक Campbell का आता है इसका आता है कैमेरा इसके आपको देखने को मिलता है 48 MP music प्लस 5 MP dual camera setup देखने एक मिल जाता है इसमें आपको जो की आपका 48 MP में दॉसर सेनसिंग का का मुने इस phone का आपको low light caption भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा जो सब आपको low light में capture किया आपको बहुत ही premium LOOK देगा इसके साथ है आपको इसमें देखने को मिल जाता है अल्ट्रा नाइट मोड्ड जो कि आपका 2x zoom को support करता है आक्टी वाला जो आता है इस फोन का कुछ advantage और disadvantage का बारे में हम लोग बात करने वाले हैं तो आपको इसमें advantage देखने को मिलता है आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है captivating design और इसका साथ हम लोग यह नहीं बोल सकते हैं इसमें यह प्लास्टिक है या फिर एक ग्लास है इसके इतना अच्छा लूक है इसके लिए यह नौर्चलेस वाइट स्क्रीन डिवाइस है यह भी इसका एक advantage आता है और इस डिवाइस का जो performance वह भी काफी वैटरीन है तो यह भ आप ही outdated है और इसमें हम लोग NFC को भी मिस कर रहा है और यह आपका फोड के recording को सपोर्ट नहीं करता है पर अगर आप कुस थर्ट पार्टी आप्स को यूज करते हो तो आपको इसमें फोड की recording भी मिल सकता है और इसमें जो प्राइज रखा गया है इस फोन का वह थोड़ा जादा है जो की थोड़ा कम होता तो और ज्यादा थोड़ा market capture कर पाता यह मेरा opinion में इस वीडियो में बस इतना ही आई होब कि वीडियो आप लोगों का अच्छा लगा हो यडियो आप लोगों का अच्छ लगा तो वीडियो को लाइक कमेंट एं सेर कि अप्ना दोस्त